एनडीए के तीनों उम्मीदवार और कांग्रेस प्रत्याशी नामांकन दाखिल करने को लेकर विधानसभा परिसर पहुंच गए हैं। भाजपा ने भीम सिंह और धर्मशिला गुप्ता को अपना उम्मीदवार बनाया है। जदयू की ओर से संजय झा अपना नामांकन पत्र दाखिल करेंगे। कांग्रेस की ओर से अखिलेश प्रसाद सिंह भी नामांकन पत्र दाखिल करने के लिए विधानसभा पहुंचे हैं। नामांकन प्रक्रिया में शामिल होने के लिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी और विजय कुमार सिन्हा, हम पार्टी के संरक्षक जीतन राम मांझी सहित कई वरिष्ठ नेता विधानसभा परिसर पहुंच गए। जनता दल प्रत्याशी संजय झा ने नामांकन के पहले संवाददाताओं से बातचीत करते हुए कहा कि इस बार के लोकसभा चुनाव में उनकी पार्टी 10 लाख नौकरी और 10 लाख रोजगार के वायदे को पूरा करने के साथ मैदान में उतरेगी। नामांकन पत्र दाखिल करने की अंतिम तिथि 15 फरवरी तक है। 16 फरवरी को नामांकन पत्रों की जांच की जाएगी। नामांकन वापस लेने की अंतिम तिथि 20 फरवरी है। जरूरत पड़ने पर 27 फरवरी को मतदान कराया जाएगा।
उसको पूरा करना है, सारे काम वही काम करना है।
सर, इस बार एनडीए को कैसे देखते हैं? 2024 के चुनाव में एनडीए को कैसे देख रहे हैं?
पूरा स्वीप और मार्जिन भी, कोई भी सीट ऐसा नहीं है जहां 4 लाख से कम का मार्जिन होगा इस बार BIHAR में।